Barai from Barai Overseas और आज हम चर्चा करने वाले हैं Startup प्रोडक्ट्स सिलेक्शन के बारे में। दोस्तों, मुझे काफ़ी क्वेरीज आ रही थी कि सर आप हमको हेल्प करिए कि किस तरीके से हम प्रोडक्ट सिलेक्शन करें, क्योंकि ये हमारे लिए सबसे चैलेंजिंग टास्क है। तो देखिए दोस्तों, हमने प्रोडक्ट सिलेक्शन को लेके एक स्पेशल प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, वो खास करके आप चेक करिएगा। लेकिन यहाँ पर जो है मैं और एडवांस लेवल की बात करने वाला हूँ, क्योंकि जैसे जैसे दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं एक्सपीरियंस भी हमारा बढ़ते जाता है। तो वो एक्सपीरियंस जब मैं आपको शेयर कर देता हूँ तो आपके लाइफ में भी ये सारी चीजें काम आती है। तो प्रोडक्ट सिलेक्शन हमने काफी स्टूडेंट का देखा और हमने ट्रैक किया किनको सफलता मिल रही है, किनको नहीं मिल रही है, कौन आगे बढ़ रहे हैं, नहीं बढ़ रहे हैं। और मैं फाइनल एक चेकलिस्ट, एक शीट आपके समक्ष लेकर आया हूँ जो आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकता है Startup के लिए, प्रोडक्ट सिलेक्शन करने के लिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम समझेंगे कि बायर अवेयरनेस लेवल, जो भी प्रोडक्ट आप चूज करते हो वो ये पाँच में से एक कैटेगरी यानी कि एक लेवल पे वो बायर का स्टेज होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने एग्रो प्रोडक्ट चूज किया, ठीक है, ऑनियन पोटैटो, तो वो चीज में बायर जो है वो मोस्ट अवेयर होता है, उनको प्रोडक्ट का नॉलेज होता है क्योंकि वो रेगुलरली खरीदता है, ठीक है। वैसे तो बायर जो है उसको नॉलेज होता ही है, लेकिन बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स होती है जिसमें आप थोड़ा अपग्रेडेशन करते हो, इनोवेशन करते हो, नया चीजें आता है जिसमें कंज्यूमर का अवेयरनेस लेवल नहीं होता है। मोस्ट अवेयर जो प्रोडक्ट्स होता है उसमें बायर का प्रेफरेंस होता है यस। इसका मतलब यह है कि बायर के माइंड में कुछ फोर्स होते हैं, दुकानें होती है, वहीं से वो चीज खरीदना पसंद करते हैं। अब आगे देखते हैं ब्रांड क्वेरी फ्रॉम कंज्यूमर। क्या कंज्यूमर ये चीजों में ब्रांड के बारे में चर्चा करते हैं या ब्रांडिंग वाली प्रोडक्ट लेते हैं? तो मोस्ट प्रोबेबली जो है यहाँ पर आता है नो, क्योंकि जब भी एक जो बायर को प्रोडक्ट के बारे में पूरा अवेयरनेस है, मार्केट के बारे में पूरा अवेयरनेस है, तो वो ऐसा सोच नहीं रखता कि मुझे ये ब्रांड नेम से चाहिए, तो ऐसा सोच नहीं रखता कि मुझे वो ये ब्रांड नेम से चाहिए, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर उनकी ब्रांड क्वेरी नहीं है, इसलिए आपका एंट्री लेवल यहाँ पर हो जाता है इजी। यानी कि अगर आप इसका बिजनेस शुरू करते हैं तो आपको एक प्लस पॉइंट ये मिलता है कि लोग आपसे भी लेंगे, क्योंकि आलू चाहे कोई भी दे, अच्छी क्वालिटी के आलू है, चाहे कोई भी ब्रांड के हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली बायर आपसे खरीदेगा। इसलिए शुरुआत में एंट्री लेवल इजी होना स्टार्टअप्स के लिए बहुत अच्छी बात है।
अगर यहाँ पर देखें दोस्तों, कोई ऐसी प्रोडक्ट है जिसमें कस्टमर ब्रांड से डिमांड करता है, right, for example Maggi noodles हो गया, या फिर किसान टोमेटो केचप हो गया, या फिर कस्टमर डिमांड करता है कि हमको एलआईसी का ही पॉलिसी चाहिए, तो ये सारे क्या है, ब्रांड क्वेरीज हो गया। तो आपके प्रोडक्ट्स में अगर ब्रांड क्वेरीज बहुत ज्यादा है, आप जो प्रोडक्ट चूज कर रहे हो उसमें अगर ब्रांड क्वेरीज बहुत ज्यादा है, तो फिर एज अ Startup ये चीज मुश्किल हो जाती है कंपीट करने के लिए। जैसे कि दोस्तों आपने देखा कि एंट्री लेवल एग्रो प्रोडक्ट्स में इजी है, लेकिन वहां पर कंपटीशन लेवल बहुत हाई है, जिसके कारण आप जो है प्रॉफिट ज्यादा कमा नहीं पाते because of the very high competition, और ये बहुत ही रिस्की हो जाता है और यहाँ पर बहुत डिफिकल्ट हो जाता है Startup के लिए अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाना, क्योंकि यहाँ पर हर कोई Startup ये सोचता है कि क्योंकि इनका एंट्री लेवल इजी है सो हम इसमें एंटर हो जाते हैं शुरुआत में, और यहाँ पर जो है कंपटीशन लेवल बहुत हाई हो जाता है। लेकिन एक प्लस पॉइंट ये है कि इनकी ऑर्गेनिक डिमांड ही ज्यादा होती है, यानी कि इनके लिए आपको मार्केटिंग ज्यादा नहीं करना पड़ता। आप, आप ऑनियन पोटैटो का कम भी मार्केटिंग करेंगे as compare to other products तो भी आपका प्रोडक्ट्स का डिमांड रहेगा। और चाहे जो कोई भी सिचुएशन हो, आ, हमने देखा दोस्तों कि कोविड के टाइम पे ऑलमोस्ट हर प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट डाउन हो गया था, लेकिन खास करके एग्रो सेगमेंट और कुछ ऐसे सेगमेंट थे जिसका एक्सपोर्ट बढ़ता गया था, उसमें से थे एग्रो प्रोडक्ट्स, क्योंकि इनकी एक हाई डिमांड रहती है। क्योंकि अगर दोस्तों हम एग्रो प्रोडक्ट चूज करते हैं तो हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए और हमको किस तरीके से हमारे प्रोस्पेक्ट को यानी कि कंज्यूमर कस्टमर को अप्रोच करना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों ये चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। स्ट्रेटेजी सबसे पहले तो होगी डायरेक्ट। अब यहाँ पर देखिए समझते दोस्तों डायरेक्ट का मतलब क्या होता है। डायरेक्ट का मतलब ये है कि यहाँ पर आप बायर को डायरेक्टली अप्रोच करते हो, ये एज अ Startup, क्योंकि यहाँ पर बहुत हाई कंपटीशन है, बायर के पास बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, तो हम शुरुआत में ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि बायर हमको सामने से अप्रोच करे, हमको ही बायर को अप्रोच करना पड़ेगा। और मेनली हमारा डिस्कशन जो होता है वो प्रोडक्ट और प्राइसिंग को लेके होता है, ठीक है। ये हमारा की डिस्कशन रहता है। अगर हमने हमारे प्रोडक्ट्स के बारे में बता दिया, अगर हमने राइट प्राइसिंग बता दिया जो मार्केट के कॉम्पिटिटिव रेट्स है, तो डेफिनेटली हमारे डील होने के मैक्सिमम चांसेस बढ़ जाते हैं। कैसे मार्केटिंग करना चाहिए जिससे हमको रिजल्ट मिले, तो हमारा रिजल्ट ओरिएंटेड मार्केटिंग अप्रोच क्या रहना चाहिए। एग्रो प्रोडक्ट्स में जो अच्छा खासा डील कर जाते हैं वो ट्रेड शोज ज्यादा अटेंड करते हैं, ठीक है। जितने ज्यादा आप ट्रेड शोज अटेंड करेंगे जो खास करके गवर्नमेंट के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए हैं, काउंसिल्स के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए हैं, उससे आपको काफी ज्यादा फायदा मिलता है।
राइट। तो ये सबसे बढ़िया स्ट्रेटजी रहती है। अगर इनिशियली आप घर से या आपके ऑफिस से लीड्स लेना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, तो सबसे पावरफुल टेक्निक यहाँ पर आपके लिए आती है cold calling and email marketing to the port datas. आपको और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, इधर उधर बाहर ढूंढने की जरूरत नहीं है। आपके लिए सबसे इजी और फास्ट तरीका पोर्ट डेटा होगा। तो आपको इधर उधर बाहर ढूंढने की, जाने की जरूरत कुछ भी नहीं है। आप एक प्रॉपर पोर्ट डेटा को लीजिए, क्योंकि पोर्ट डेटा से आपको जेन्युइन मिल जाता है सप्लायर और बायर का डिटेल्स, और वही पोर्ट डेटा में आप कोल्ड कॉलिंग और ईमेल मार्केटिंग करते रहिए। प्रॉपर फॉलोअप मेथड आप अप्लाई करिए तो आपको डील्स मिलती है। इस हाई कंपटीशन की वजह से उनको एंट्री तो अच्छी खासी मिल जाती है, उनको बायर्स भी मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा क्रेडिट में डिमांड कर, करने लगते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि स्टार्टअप्स की ना तो इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी होती है, और अगर इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी होती भी है तो पैसे डूबने का बहुत बड़ा यहाँ पर रिस्क रहता है। तो क्रेडिट होने की वजह से ये चीज़ जो है हाईली रिस्की हो जाती है, हाईली रिस्की हो जाती है। और इनके कारण क्या है कि बहुत सारे बहुत सारे लोग वहां पर ही डील करना चाहते हैं ये सेगमेंट में कि जहां पर इनके रिलेटिव फ्रेंड ग्रुप सर्कल हो, वरना ये चीज़ बहुत मुश्किल हो जाती है पेमेंट को लेके। एग्रो प्रोडक्ट के इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो तकरीबन 10 से 20 लाख रुपए का लोग जो है इसे शुरुआत ये करते हैं, और एक साल में अगर अच्छा खासा वो मेहनत कर ले तो 4 से 5 डील कर जाते हैं, जिसमें उनका ईयरली टर्नओवर जो है तकरीबन 35 लैक्स का होता है, राइट। क्योंकि कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट्स है जैसे व्हीट फ्लोर है या फिर एलिफेंट सीएम है जो पाँच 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 लाख के इस टाइम के इस टाइम में ये बजट में भी होते हैं। तो और कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट्स हैं जिसमें 7 8 6 लाख भी लगते हैं। तो 35 लैक्स का ऑन एन एवरेज टर्नओवर निकाला है दोस्तों मैंने, और जिसका प्रॉफिट मार्जिन आप फिक्स में 3% ले रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अराउंड ईयरली प्रॉफिट मार्जिन उनका हो जाता है 15%, और ये ईयरली जो है 80,000 टू 1 लाख रुपीस कमा पाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही कम है, 80,000 टू 1 लाख ही कमा पाते हैं शुरुआत में। लेकिन एक बड़ी बात ये होती है वॉल्यूम वाली प्रोडक्ट के लिए कि उनकी स्केलेबिलिटी वेरी हाई होती है, क्योंकि आज भले उनको कम प्रॉफिट मिला है, कम परसेंटेज मिला है, हालांकि ये जितना ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ेगा इतना ज़्यादा उनका ईयरली प्रॉफिट बढ़ता रहेगा। अब देखिए दोस्तों, आपको अब देखिए दोस्तों मुझे काफ़ी लोग बताते हैं कि इतने छोटे मार्जिन, दोस्तों मुझे काफ़ी लोग बताते हैं कि केवल 3% मार्जिन में कोई क्यों काम करेगा। देखिए दोस्तों, मेरे पास ऐसे भी लोग हैं, मैंने देखे हैं, शायद आपने भी देखे होंगे कि वन परसेंट में लोग काम करते हैं और वन परसेंट में काम करने के बावजूद भी वो बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन होते हैं जिसके पास मर्सिडीज और बीएमडब्ल्यू जैसी कार भी है। वो इसलिए इतना काम कर पाते हैं क्योंकि इनका कि ये जो प्रोडक्ट्स है, राइट, ये वॉल्यूम वाली प्रोडक्ट्स है। ये जो एग्रो प्रोडक्ट्स में आप काम कर रहे हो, ठीक है, ये वॉल्यूम वाली है। जैसे राइस आप देख लो तो कि अरो करोड़ों अरबों खरबों का जाता है राइस इंडिया से बाहर, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि मार्जिन्स कम होता है, वॉल्यूम ज्यादा होता है। अब ये आपका जो मार्जिन्स कम है, आपका वॉल्यूम टर्नओवर बढ़ता जाएगा। अब ये 35 लाख की बदले आपका 3 करोड़ पहुंचा, ये 5 करोड़ पहुंचा, 10 करोड़ पहुंचा, 100 करोड़ पहुंचा, तो ये आपका जो ईयरली प्रॉफिट मार्जिन है वो आपको चेक करना होता है। ये प्रॉफिट मार्जिन जो आप पर सेल में कैलकुलेट करते हो वो यहाँ पर वैलिड नहीं है। प्रोडक्ट्स को एनालाइज करें तब आप चेक करें कि मुझे ईयरली इसमें से कितना मिल सकता है मैक्सिमम या मिनिमम, ठीक है, ये आप चेक करें, ना कि सिर्फ ये चेक करें कि भाई मुझे पर सेल में कितना प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है, ये आपका कैलकुलेशन फिर अधूरा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जितना पैसे घुमाते हैं, क्योंकि क्या है, आप यहाँ पर 5-10 लाख रुपए लेके आए, आपने शिपमेंट किया, आपको प्रॉफिट मिला, आपका, आपका इन्वेस्टमेंट मिला, आपने वापस बिजनेस में लगाया, आपको वापस रिटर्न मिला, इस तरीके का जो है यहाँ पर काम चलता रहता है। यहाँ पर जो आपकी स्केलेबिलिटी है वो बहुत हाई होती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जितना अपना ट्रेड बढ़ाना चाहते हो बढ़ा सकते हो। ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज है जिसके कारण लोग बहुत कम मार्जिन में भी काम करते हैं। लेकिन इसका बड़ा लिमिटेशन ये है कि वॉल्यूम बढ़ाने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट आपका बढ़ाना पड़ेगा। So that becomes a very challenging in this part कि यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आप 10 से 20 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट लेके आए तब जाके आप साल का ये टर्नओवर कर पाए। भले आप स्टार्टअप थे, लेकिन जैसे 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 आपको ये चीज बढ़ानी है, ठीक है, ये आपको बहुत आगे बढ़ाना है, तो फिर आपको अपना इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी भी बढ़ाना पड़ता है, तब जाके आपके ईयरली प्रॉफिट मार्जिन है वो ज्यादा बढ़ते हैं। तो ठीक है, जिसमें जिसकी मार्केट में मैक्सिमम अवेयरनेस है। और यहाँ पर केवल एग्रो प्रोडक्ट्स भी नहीं, आप बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स ले सकते हो जो बहुत ज्यादा वॉल्यूम में जाती है, जैसे सिरामिक टाइल्स हो गया, जैसे ब्रास पार्ट का प्रोडक्ट्स हो गए, ये सारे इसी कैटेगरीज में आते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि सर कौन से प्रोडक्ट्स बेहतर है, किससे मुझे शुरुआत करनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अभी तो हमने लेवल 1 ही समझा है, राइट, मोस्ट अवेयर। आगे के सारे लेवल समझते हैं, फिर मैं फाइनल कंक्लूजन में आता हूं कि कौन से प्रोडक्ट्स बेस्ट रहेंगे। तो दोस्तों प्रोडक्ट अवेयर के बारे में, जिसमें बायर को प्रोडक्ट्स के बारे में अवेयरनेस है और कुछ हद तक वो मार्केट के बारे में भी जानते हैं। अब बाय प्रेफरेंस यानी कि जो कंज्यूमर है या बायर है, क्या उनका प्रेफरेंस रहता है कि मैं इन्हीं से ही ले ले लूं? तो यहां पर देखिए दोस्तों, मोर इज यस, यानी कि ज्यादातर यहां पर ऐसा होता है कि they are very fixed in it. यहां पर मैं चलिए कुछ प्रोडक्ट के एग्जांपल लेके चलता हूं, जैसे कपड़े हैं, ठीक है, तो आपको पता है कि कपड़े हैं, जीन्स है, शर्ट्स है, टी शर्ट्स है, यह सारी चीजें हैं, ठीक है। तो buyer is aware about the product. अब यहां पर उनका बाय प्रेफरेंस भी है, ठीक है। अब सबसे यहाँ, यहाँ उनका बाय प्रेफरेंस भी है मोस्ट ऑफ द केस में। और क्या ब्रांड क्वेरी फ्रॉम कंज्यूमर है? Then more is yes, right. वो ब्रांडेड चीजें लेना चाहते हैं, ब्रांड क्वेरीज बहुत ज्यादा होती है। अब ये केस में क्या है कि जब एक ब्रांड क्वेरी है कंज्यूमर की कि मुझे लिवाइसिस के ही लेना है या रिबॉक के ही लेने हैं या फिर ये स्पेसिफिक ब्रांड, क्योंकि छोटी बड़ी बहुत सारी ब्रांड्स हैं, ठीक है, जिसमें कंज्यूमर का यूज टू होता है, वो चीजें पहनते हैं, उनको कंफर्टेबल फील होती है, उनकी शॉप प्रेफरेंस भी फिक्स्ड होती है। तो इस केस में थोड़ी आपकी एंट्री लेवल क्या होती है, डिफिकल्ट। देखिए दोस्तों, मैंने डिफिकल्ट लिखा है, इम्पॉसिबल नहीं लिखा है। अब देखिए दोस्तों, डिफिकल्ट एंट्री जब होती है तो इसके कुछ फायदे भी है, कुछ आपको नुकसान भी है। नुकसान सबसे पहले क्या है कि एंट्री लेवल डिफिकल्ट है, ठीक है, ये तो एक बात आप समझ सकते हो। फायदा क्या है? फायदा सबसे बड़ा आपको यह है कि इसमें कोई भी लोग ट्रेड करने सीधा नहीं घुस जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारी बड़ी कंपनी है, वो ये भी सोचती है कि, और वो ऐसे मार्केट में एंटर होती है जिसमें एंट्री लेवल डिफिकल्ट हो, जो हर कोई बिजनेस ना कर सके। क्योंकि क्या है, एग्रो सेगमेंट का बिजनेस तो हर कोई आके करेगा, लेकिन जो प्रोडक्ट अवेयर सेगमेंट है उसमें ज्यादा लोग जो है नहीं एंटरटेन होगा या ये लेवल पर नहीं पहुंच पाया होगा या नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर एंट्री लेवल है वो डिफिकल्ट एंट्री लेवल है। अब इसके फायदे आपको, आपको अगर ये लेवल में काम करना है तो इसको आपको पॉजिटिवली लेके चलना चाहिए ताकि आपके प्रोडक्ट्स मान के चलिए कॉटन यार्न है। अब कॉटन यार्न में आपको ऐसा लगेगा कि इसमें तो भाई ब्रांड क्वेरी है ही नहीं, मेरे कॉटन यार्न मैं आराम से बेच सकता हूं। देखिए दोस्तों, कॉटन यार्न आपके जो है वो प्रोसेस होगा, प्रोसेस होगा तो उसमें से भी कपड़े बनेंगे, तो कपड़े का आपको देखना पड़ेगा कि ब्रांड क्वेरी है कि नहीं है। ये मैं क्यों बता रहा हूं दोस्तों, क्योंकि जिस जिसमें ब्रांड क्वेरी है उसमें एक चेन बन चुका होता है और वो चेन में आपको एंटर होना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज आपको एनालिसिस करनी है। तो अगर ये चीज आप एनालिसिस करेंगे तो आप जो है इसमें अच्छी तरीके से मार्केटिंग कर पाएंगे। हालांकि एंट्री लेवल डिफिकल्ट है, लेकिन इसकी भी स्ट्रेटेजीज है, अगर वो आप अप्लाई कर ले तो आप इसमें घुस जाएंगे। थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि डिफिकल्ट है, लेकिन आपको इसमें से बिजनेस अच्छा खासा मिल सकता है।
कि आप देख सकते हैं कि जो एग्रो प्रोडक्ट्स में वेरी हाई कंपटीशन था, वो कंपेरेटिवली यहाँ पर कंपटीशन थोड़ा घट चुका है। अब यहाँ पर आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या रहेगी? तो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी आपको रहेगी direct, right, discount and deals. तो यहाँ पर भी देखिए दोस्तों, डायरेक्टली कंज्यूमर आपके पास तुरंत नहीं आएँगे, आप एज ए नए Startup हो तो आपको ज्यादा फोकस करना पड़ेगा डिस्काउंट एंड डील्स। आपने देखा होगा बहुत सारी गारमेंट इंडस्ट्रीज में ये शॉप्स में आपने देखा होगा कि बहुत सारे डिस्काउंट्स और डील्स दिए जाते हैं, लेकिन ये केवल छोटे शॉप्स में नहीं होता दोस्तों, बड़े लेवल पे भी जब आप देखोगे, इस चीज में स्टडी करोगे तो बहुत सारे डिस्काउंट पैकेज, बहुत सारे डील्स जो है डिजाइन किए जाते हैं और बायर को दिए जाते हैं बी टू बी सेगमेंट में भी, ताकि जो है बायर का माइंड ट्रिगर हो जाए और वो चीज आपसे ले ले। देखिए दोस्तों कि हम कैसे रिजल्ट ओरिएंटेड मार्केटिंग करें जिसे हमको डील फटाफट मिले। तो इसके लिए भी दोस्तों जैसे ट्रेड शोज हैं, वहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। अगर ट्रेड शोज आपको ज्यादा महँगे पड़ते हैं तो आप टारगेटेड एड रन्स कर सकते हैं। सोशल मीडिया में टारगेटेड एड्स आप रन करने के लिए हमने कुछ वीडियोस भी बनाए हैं, जैसे फेसबुक का भी वीडियो हमने लेटेस्ट थोड़े दिन पहले अपलोड किया था, जहां पर हमने बताया था कि ऑटोमेटेड टारगेटेड एड्स आप कैसे रन कर सकते हैं। आप स्पेसिफिक अपने प्रोडक्ट्स का कीवर्ड डाल सकते हैं, एक अच्छा खासा बैनर बनवा सकते हैं फ्रीलांसर से और आपके एड रन कर सकते हैं। तो क्या है, यहाँ पर आप जितना ज्यादा अवेयरनेस कैंपेन रन करेंगे उतना ज्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। आपको ध्यान ये रखना है कि जो टारगेटेड एड रन कर रहे हैं आप फेसबुक के, उसमें आपको जो आपका मिशन है यानी कि गोल ऑब्जेक्टिव है, वो यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन रखना है, यानी कि व्हाट्सएप कम्युनिकेशन या फिर फेसबुक मैसेंजर। क्योंकि डायरेक्टली लोग जो है आप नया वेब, आप नया वेबसाइट बनाए हैं तो तुरंत आपसे लेने नहीं लगेगा या बल्क ऑर्डर नहीं देगा। आप गलती ये कर देते हैं कि जब आप ये टारगेटेड कैंपेन्स बनाते हैं तो आप वेबसाइट विजिट एक ऑब्जेक्टिव रख देते हैं, ठीक है। इससे बेहतर यह है कि आप ऑब्जेक्टिव क्या रखेंगे, लाइक वगैरह कुछ नहीं। आपका ऑब्जेक्टिव मेन होगा कि जो भी टारगेटेड कस्टमर है वो हमको मैसेज से अप्रोच करे, क्योंकि एक बार वो मैसेज से अप्रोच करेगा, एक बार कम्युनिकेशन होगा, चर्चा थोड़ा होगा, तो फिर जो है बड़े डील में कन्वर्ट होगा, पीओ इश्यू के स्टेज में आएगा, राइट, ईमेलिंग में भी जाएगा और फिर अल्टीमेटली डील में कन्वर्ट होगा। और डेफिनेटली यहाँ पर आपके लिए बढ़िया स्ट्रेटेजी ये भी होगी कि आप ईमेल मार्केटिंग करें specifically to the port datas में। हमने बहुत कुछ चीजें दोस्तों ट्राई की हुई है, लेकिन जो पोर्ट डेटाज में हम ईमेल और कॉल करते हैं उसका रिजल्ट सबसे ज्यादा आता है। तो मेक श्योर कि आप पोर्ट डेटाज के ऊपर वर्क करिए और जो ऑथेंटिक जेन्युइन डेटाबेस है उसमें आप यहाँ पर मार्केटिंग करें। यह है कि आपको सिक्योर्ड टर्म्स मिलती है, जैसे एलसी वगैरह होती है, सिक्योर्ड क्रेडिट। तो यहाँ पर जो है एकदम से एग्रो प्रोडक्ट्स की तरह नहीं होता कि भाई उधारी में चढ़ा दो या ओपन अकाउंट्स में ट्रेड करो। यहाँ पर आपका जो, यहाँ पर आपका जो ट्रेड होता है, राइट, वो बहुत अच्छा खासा सिक्योर्ड टर्म्स में ज्यादातर होता है, जिसमें आपकी पेमेंट की ज्यादा सेफ्टी बनी रहती है। तो आने वाले टाइम में फ्यूचर में आप ये चीजों को एक्सपैंड भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये चीज में एक्सपैंड नहीं होगा, आप भी फ्रेंचाइजीज वगैरह चीजें दे सकते हो या फिर सेटअप भी खोल सकते हैं।
अब देखिए दोस्तों, अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो पाँच से दस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट ये सेगमेंट में लगता है। कुछ लोग इसे भी कम में शुरू किए हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को जिसको सफलता मिली हुई है उसका पाँच से दस लाख का एवरेज इन्वेस्टमेंट गया है ये सेगमेंट में, जहाँ पर वो जो है ईयरली इनवॉइस एक से दो बनाते हैं। हार्डली उनको एक, एक साल बहुत मेहनत करने के बाद उसको एक आधा डील मिलता है, जहाँ पर उनका टर्नओवर साल का तकरीबन दस लाख का रहता है। मार्जिन दस परसेंट अगर हम रखें तो उनका एक ही डील होता है तो ईयरली टेन परसेंट मार्जिन मिलता है, तो उनका जो ईयरली प्रॉफिट है वो eighty thousand to one lakh rupees रहता है। अब यहाँ पर जो है मेन बात आती है स्केलेबिलिटी की, तो स्केलेबिलिटी भी इनकी हाई है। ये प्रोडक्ट का भी बिजनेस काफी वॉल्यूम में बढ़ाया जाता है, लेकिन yes as compare to agro इसकी स्केलेबिलिटी लो रहेगी, क्योंकि at the end of the day आपको ईयरली प्रॉफिट चेक करना होता है कि ईयरली प्रॉफिट जो है आप कितना कमा सकते हैं ज्यादा। क्योंकि मान के चलिए कोई एक प्रोडक्ट है जिसका 500 परसेंट भी मार्जिन हो सकता है पर सेल में, लेकिन आप पूरे साल में कितना वो चीज सेल कर रहे हो वो इंपॉर्टेंट है और ईयरली प्रॉफिट आपको निकालना पड़ता है। तो ईयरली प्रॉफिट अब एक ही सेल हुआ, जो आमतौर पे स्टार्टअप शुरू करते हैं तो एक ही कर पाते हैं ये प्रोडक्ट में शिपमेंट एक आधा, कुछ लोग दो कर जाते हैं, तो ये जो है इनका मार्जिन रहता है। फिर आने वाले साल में ज्यादा डील्स होती है जहां पर आपके रेगुलर शिपमेंट्स होते रह, होते रहते हैं, लेकिन ये हम इनिशियल स्टार्टअप्स की बात करते हैं। जो बात आती है वो है सॉल्यूशन अवेयर की। तो सॉल्यूशन अवेयर में क्या होता है कि यहाँ पर ब्रांडिंग का प्रेफरेंस लोगों का कम होता है। हालांकि दोस्तों जब मैं बताता हूं कि ब्रांडिंग का इंपॉर्टेंस कम है या विदाउट ब्रांड सेल होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप विदाउट ब्रांड सेल करें। आपको अपना ब्रांड का ही नाम से सेल करना है, चाहे आप आलू प्याज भी भेजें फिर भी आप बोरी अपने नाम के बनाएं। लेकिन वो स्पेसिफिक उनका ऐसा नहीं है कि ये शॉप या ये ऑनलाइन दुकान से लिया जाए या ये ब्रांड से लिया जाए। So that is less percentage of the specific brand query या by preference of that particular shop. इसके कारण क्या होता है दोस्तों कि ये यहाँ पर ये एंट्री डिफिकल्ट हो जाती है। क्यों एंट्री डिफिकल्ट हो जाती है? क्योंकि प्रोडक्ट की अवेयरनेस ही नहीं है। अब जैसे जैसे प्रोडक्ट की अवेयरनेस कम होती है वैसे वैसे उसका सेल्स डाउन होता जाता है। मैं आपको एग्जाम्पल बता सकता हूं इस चीज का। जैसे मोरबी का आप एग्जाम्पल ले लीजिए, सिरामिक टाइल्स। तो सिरामिक टाइल्स का एक्सपोर्ट क्यों बढ़ा? वो इसलिए बढ़ा क्योंकि बायर का अवेयरनेस लेवल बढ़ा। और बायर का अवेयरनेस लेवल क्यों बढ़ा? क्योंकि बहुत सारे सेलर हुए। अब बहुत सारे सिरामिक इंडस्ट्री हुए, वो मार्केटिंग करने लगे, वो बायर को इसका इंपॉर्टेंस समझाने लगे कि भाई टाइल्स का वैल्यू ये है वो है। तो जितना ज्यादा सिरामिक टाइल्स का चर्चा हुआ, बायर का नॉलेज बढ़ गया। बायर का नॉलेज बढ़ा तो वो चीजें खरीदने लगा।
ठीक है, तो आपको करना क्या होता है कि जो आप, जो भी आपका स्टेज है, ठीक है, उसमें से आपको वो अपग्रेड करके मोस्ट अवेयर स्टेज में ले जाना होता है। अब लेकिन हर्बल प्रोडक्ट्स में ज्यादातर जो है प्रोडक्ट्स वो सॉल्यूशन अवेयर कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि आपके हर्बल प्रोडक्ट्स ज्यादातर, ज्यादातर स्टार्टअप्स के फैले नहीं हैं, कुछ बायर्स ले रहे हैं, ठीक है, आपने शुरुआत किया हुआ है, तो ये सॉल्यूशन अवेयर कैटेगरी में हो गया। इसके मेरे प्रोडक्ट्स है, ठीक है, health supplement, herbal products, areca leaf products, ठीक है, ये सारी चीजों को हम कैस, किस तरीके से मार्केट कर सकते हैं, कैसे हमको इसका मार्केटिंग करना चाहिए, क्या हमारी सेल्स स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, वो हम देखते हैं। देखिए, डिस्कस करने से पहले ये समझ लीजिए कि कंपटीशन लेवल जो है ये प्रोडक्ट्स में आपका लो रहेगा, दैट इज गुड. लेकिन यहाँ पर जो डिमांड है ऑर्गेनिक वो भी एवरेज रहेगी, इतना ज्यादा लोग जो है वो सर्च नहीं करेंगे गूगल में, या फिर एक उनकी ऑर्गेनिक डिमांड स्टोर में जाके इतनी ज्यादा नहीं होगी। इसलिए यहाँ पर आपको करना ये पड़ेगा कि आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में आपको ज्यादा क्लेम्स एंड प्रूफ, इसलिए यहाँ पर आपको दोस्तों करना ये पड़ेगा कि आपको मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में अपने ज्यादा से ज्यादा क्लेम्स एंड प्रूफ आपको बताने पड़ेंगे, और ये प्योरली इनडायरेक्ट मार्केटिंग होता है, जहाँ पर आप डायरेक्टली कभी भी नहीं बताते कि मेरे से प्रोडक्ट ले लो, या उसका प्राइस डिस्कशन करते हैं, या फिर कोल्ड कॉल करके बताते हैं कि I am the supplier of so and so products, या फिर जब भी आप एक ब्लॉगिंग करते हैं या जब भी आप मार्केटिंग स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, mostly it has to be very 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 indirect. Directly pricing के बारे में डिस्कस नहीं करना, डायरेक्टली प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस नहीं करना, बस बताना है कि भाई ये लोगों ने हमसे चीजें लिया और ये उनको फायदा हुआ। आप शायद बहुत सारे फोटोग्राफ और एडवर्टीजमेंट देखते होंगे बिफोर एंड आफ्टर, कि बिफोर ये ऐसा था और आफ्टर ये इतना इसमें बदलाव आया। इसी तरीके से आपको अपने राइटिंग्स, अपने, अपने डिजाइनिंग्स और अपने एड्स इस तरीके से इसमें वर्कआउट करने पड़ते हैं, तब जाके यहाँ पर आपको सफलता मिलती है। तो रिजल्ट ओरिएंटेड यहाँ पर हमारा मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होगा, तो ऐसे प्रोडक्ट्स में देखिए दोस्तों हमको डिस्प्ले एड ज्यादा बनाने पड़ते हैं, क्योंकि कीवर्ड बेस में इन, उतनी इनकी इतनी इंक्वायरी होती नहीं है, उतना उनका रिसर्च होता नहीं है, तो हमको डिस्प्ले एड वर्कआउट करना पड़ता है। उसमें ज्यादा से ज्यादा हमको एसईओ करना पड़ता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, कि जो कीवर्ड्स है, फॉर एग्जांपल हर्बल प्रोडक्ट्स है या हर्बल के रिलेटेड जो कीवर्ड ज्यादा सर्च होते हैं उसके रिलेटेड, या बेनिफिट्स ऑफ हर्बल प्रोडक्ट्स, ऐसे ऐसे कीवर्ड्स में हमको वर्क करना पड़ता है जहां पर ट्रैफिक आ रहा हो और वहां से बैकएंड में हमारा मार्केटिंग लीड जनरेशन करना पड़ता है। तो ये जो भी हमारे लीड जनरेशन स्ट्रेटेजी होते हैं वो इनडायरेक्ट होते हैं। जैसे इसमें आप अच्छी तरीके से मार्केटिंग कर सकते हो। आपको अपना यूट्यूब चैनल शुरू कर देना चाहिए और यूट्यूब चैनल में आप ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे हेल्थ टिप्स या हेल्थ अवेयरनेस के वीडियोस बनाएँ और उसमें आप बैक एंड का एंड में अपनी प्रोडक्ट्स का मार्केटिंग करें। ये सबसे बढ़िया स्ट्रेटेजी होगा। आपने देखा होगा काफी यूट्यूबर्स ये चीज को करते हैं। तो इस तरीके का आप रेगुलरली वीक में एक दो वीडियोस डालते रहेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके व्यूज बढ़ेंगे। यूट्यूब एड भी रन कर सकते हैं ज्यादा आपको व्यूज लाने के लिए, लेकिन आपको अल्टीमेटली ये करना पड़ेगा जहां पर आप ज्यादा से ज्यादा फोकस क्लेम्स एंड प्रूफ में करते हो, right. You need to show the proof कि भाई हमारे ये चीजों को लेके वाकई में लोगों का फायदा हुआ है। जितना ज्यादा और जितना इफेक्टिव, जितना स्ट्रॉन्ग ये चीज आप कर पाएंगे, डेफिनेटली आप जो है एडवांस पेमेंट की तरफ बढ़ जाएंगे। क्योंकि यहां पर दोस्तों आपको एडवांस आता है और बल्क शिपमेंट भी करो तो आपको पार्शियल एडवांस आ जाता है। तकरीबन 50% तो आप पकड़ के ही चलिए, बाकी का 50% आप एलसी कर सकते हैं, चाहे बड़ा बल्क शिपमेंट भी हो एक्सपोर्ट्स में, यहाँ पर आप एक्सपेक्ट ये चीज में कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लोग 3 से 4 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट इसमें लगाते हैं और ये चीज में साल में 1 से 2 इनके इनवॉइसेस बन जाते हैं। इनका ईयरली टर्नओवर 5 लाख के करीबन पहुंच जाता है, 20% हो गया और आपका ईयरली प्रॉफिट मार्जिन भी तकरीबन आपका 20% यहाँ पर हो जाता है और आपका जो स्टार्टअप में ईयरली प्रॉफिट है वो तकरीबन 80,000 टू 1 लाख के आसपास होता है। लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि इनका ग्रोथ जो है यानी कि स्केलेबिलिटी है वो एवरेज रहता है, यानी कि इसका सेल्स आप एक लिमिट तक बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप एकदम से बहुत ज्यादा सेल्स का आशा इसमें नहीं रख सकते हैं, क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन अच्छे रहेंगे आपके, लेकिन आपको एवरेज स्केलेबिलिटी पे काम करना पड़ेगा। इसको कैसे बढ़ाया जा सकता है मैं फिर आगे इसके बारे में फर्दर बताऊंगा। प्रॉब्लम अवेयर और अनअवेयर ये दोनों साथ में ही समझ लेते हैं। प्रॉब्लम अवेयर में ऐसा है कि लोग प्रॉब्लम्स के बारे में जानते हैं लेकिन सॉल्यूशन के बारे में नहीं जानते। जैसे कोरोना का एग्जांपल ले लीजिए, कोविड पहले के टाइम पे, अभी तो चलिए वैक्सीनेशन आ गया, लेकिन आप चेक कर सकते हो कि यूरोप में भी अभी केसेस बढ़ रहे हैं काफी ज्यादा। तो लोग प्रॉब्लम जो है उनके बारे में जानते हैं लेकिन उनका सॉल्यूशन नहीं जानते। अब जैसे मान के चलिए कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो गवर्नमेंट रिकमेंड करती है, जो खाने से या कंज्यूम करने से आपका इम्यूनिटी स्ट्रांग हो सकता है। आंवला के प्रोडक्ट्स हो गए, जैसे जिंजर के प्रोडक्ट्स हो गए, यहाँ पर बाय प्रेफरेंस नहीं होता आमतौर पे लोगों का। लोग जो है कोई पतंजलि का खरीदता है, कोई च्यवनप्राश डाबर का खरीदेगा। अगर आपकी प्रोडक्ट की ब्रांड क्वेरी है, ठीक है, तो ये फिर लेवल उनका चेंज हो जाएगा, वो अवेयर कैटेगरी में आपको रखना पड़ेगा। लेकिन प्रोडक्ट्स आते हैं जिसकी अवेयरनेस ही नहीं है बायर को कि ऐसे भी प्रोडक्ट्स हो सकते हैं।
इसमें ज्यादातर सर्विसेज आ सकती है। जैसे मान के चलिए आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, कोई डेटाबेस सेल करने आ गया या कोई ऐसी सर्विस सेल करने आ गया जिससे आपका एक्सपोर्ट बूस्टअप हो सकता है कि हम आपको बाहर देंगे या फिर हम आपका एक्सपोर्ट्स बढ़वाएँगे। तो यहाँ पर आप अनअवेयर थे चीजों को लेके, यहाँ पर एंट्री लेवल टफेस्ट था, लेकिन एक एडवांटेज ये होता है कि कंपटीशन मोनोपोली हो जाती है, ठीक है, ऐसे बिजनेस में मोनोपोली हो जाती है, लेकिन उसकी डिमांड बहुत लो होती है। और यहाँ पर आपको क्या बताना पड़ता है, यहाँ पर आपको सक्सेस स्टोरीज बतानी पड़ती है कि ये देखिए, ये उन्होंने मेरी, मेरे से वेबसाइट बनवाई और ये लोग आगे बढ़ गए, ये लोगों ने मेरे से जो है फोटो डिजाइन बनाए थे या कंटेंट राइटिंग लिखा था, राइट, कॉपी राइटिंग, और वो आगे बढ़ गए। तो ज्यादातर यहाँ पर सक्सेस स्टोरी आपकी सोशल मीडिया एड्स है या फिर आपका एसईओ है, ब्लॉगिंग है। कोरा एक बहुत बड़ा बेनिफिट, कोरा मार्केटिंग, कोरा एक बहुत अच्छा वेबसाइट है जो वर्ल्ड वाइड बहुत फेमस है। आप कुछ भी सर्च करते हो, राइट, रिसर्च करते हो तो कोरा के वेबसाइट टॉप में आ ही जाते हैं। वो क्वेश्चन आंसर वेबसाइट्स है और वहां, यहाँ पर दोस्तों बहुत अच्छे खासे लोग मार्केटिंग करते हैं। अगर आपने कोरा में अच्छा खासा अकाउंट बना के मार्केटिंग करना सीख लिया तो अब यकीन मानिए दोस्तों आप जीरो कॉस्ट में अच्छा खासा मार्केटिंग कर सकते हैं। आपके वेबसाइट में बहुत ज्यादा ट्रैफिक आएगा और आपको कोई खर्चा, कोई कुछ एक्सपेंस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन ये चीज को आपको समझना पड़ेगा कि ये होता कैसे है। आने वाले टाइम में दोस्तों मैं प्लानिंग कर रहा हूं कि मैं कोरा मार्केटिंग के रिलेटेड भी वीडियो बनाऊँगा और आपके समक्ष लेके आऊँगा, क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है दोस्तों। अब ब्लॉगिंग है, ऑन पेज एसईओ है, क्रिएटिव वीडियोस है, राइट, ज्यादा से ज्यादा फॉरम में आपको पार्टिसिपेट करना है, राइट, आपको क्वेश्चन आंसर्स में और इन्फो वीडियोस, और आंसर आप इस तरीके के दें जिसमें एंड में आपका मार्केटिंग हो और कस्टमर को भी अच्छा लगे। जब ये चीज आप इसमें ज्यादा से ज्यादा फोकस करेंगे तो यहाँ पर आपको लीड्स मिलती, लीड्स मिलती दिखेगी। इन्वेस्टमेंट जो है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, जैसे 1 टू 2 लाख इन्वेस्टमेंट लगता है, आपका ईयरली टर्नओवर जो है वो इतना रहता है, और यहाँ पर आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है, ये प्रॉफिट मार्जिन है अराउंड आपके 35% जितने रहते हैं, 40-50% में भी आप काम कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर आपकी स्केलेबिलिटी एकदम लिमिटेड हो जाती है, आप ज्यादा से ज्यादा इस चीज में स्केल नहीं कर पाते हैं, क्योंकि, क्योंकि at the end of the day आपका जो नीस है, राइट, जो नीस आपने पकड़ा है वो लिमिटेड है, ठीक है। तो नीस को फिर आपको बड़ा करना पड़ता है, तब जाके आपकी स्केलेबिलिटी इंप्रूव होती है। अब सबसे मेन क्वेश्चन का आंसर मैं दे रहा हूं कि कौन सा प्रोडक्ट सिलेक्ट करें। इनफैक्ट इनमें से हम चुके होंगे कि शुरुआत में चाहे जो भी प्रोडक्ट पकड़ लो, आपके मार्जिन ऑलमोस्ट सेम रहते हैं। हाँ, ये जरूर है कि कुछ में आपको इन्वेस्टमेंट बहुत कम लगा और आपको मार्जिन ऐसा मिला, और कुछ इन्वेस्टमेंट ज्यादा लगा। लेकिन दोस्तों समझिए, अब देखिए दोस्तों, सबसे मेन आपके क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूं कि कौन सा प्रोडक्ट हमको चूज करना चाहिए। देखिए दोस्तों, इसका आंसर ये है कि चाहे आप जो कोई भी प्रोडक्ट चूज करो, चाहे पिन करो, प्लेन करो, इट इज द सेम, उसमें कोई खराबी नहीं है। कोई प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, इसमें करना चाहिए, ये प्रोडक्ट बुरा है, ऐसा नहीं होता दोस्तों। आप हमारा खास करके रिसर्च एनालिसिस का हमने ट्यूटोरियल बनाया हुआ है यूट्यूब में, आप पूरा चेक कर लीजिए। फिर आप जो भी एक प्रोडक्ट पकड़ेंगे उसमें काम करेंगे रेगुलर, तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। अगर आप चेंज करते रहेंगे थोड़े थोड़े टाइम में तो कुछ नहीं मिलेगा। एक प्रोडक्ट में सफलता मिलती है तो फिर आगे आप उसमें एड ऑन करिए, अपना पोर्टफोलियो बढ़ाएं, ना कि घटाएं। अब आपको सबसे बड़ा मैं आपको सीक्रेट बता देता हूं, टॉप कंपनीज जो ये उपयोग करती है वो ये है कि ये जो वेरिएंट मैंने बताया आपको, राइट, क्या बताया, मोस्ट अवेयर है, प्रोडक्ट अवेयर है, सॉल्यूशन अवेयर है, प्रॉब्लम अवेयर है और अनअवेयर है, ठीक है, ये बायर अवेयरनेस लेवल है। तो आपके पास ये पांच अवेयरनेस लेवल के पांचों प्रोडक्ट्स होने चाहिए, ठीक है, एज ए Startup ये समझ लीजिए। आपके पास ये पांचों अवेयरनेस लेवल के प्रोडक्ट होने चाहिए, क्योंकि आप Ecommerce का भी एक्सपोर्ट शुरू करते हो तो बताते हैं कि आप एक प्रोडक्ट से मत करो, ठीक है, आप एटलीस्ट पांच छह रखो या एटलीस्ट आप दस बीस रखो। लेकिन यहां पर जो है एक्सपोर्ट्स में भी बल्क एक्सपोर्ट्स में काम करना है। मैं हमेशा बताता हूं कि आप एक प्रोडक्ट से ही काम शुरू करिए। एक प्रोडक्ट का मतलब क्या है, एक कैटेगरी, ठीक है, एक कैटेगरी से शुरुआत करिए आप। अब ये कैटेगरी में आप स्टिक टू रहिए। तो यहां पर देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि ये हर पांच ये पांच वेरिएंट है, उसके हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं रेडी। ये देखिए, ऑनियंस मोस्ट अवेयर कैटेगरी हो गया, dehydrate dehydrated onion product aware हो गया, onion herbal onion herbal hair oil solution aware हो गया, ऑनियन एक्सट्रैक्ट है प्रॉब्लम अवेयर हो गया, ऑनियन शैम्पू जो है वो अनअवेयर सेगमेंट हो गया। ये पांचों में आप जब दिल से काम करेंगे तो आप यकीनन ये रिजल्ट देख पाएंगे, क्योंकि क्या है, आपके वेबसाइट में चीजें ऑर्गेनाइज रहेगी। ये देखिए, ये बंदा जो है ये अच्छी तरीके से एक प्रोडक्ट एक वेरिएंट में काम कर रहा है, इसके पास ये वेराइटीज अच्छी खासी है। अब आप जब सबके लिए मार्केटिंग कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली आपका मोस्ट अवेयर भी मार्केटिंग होगा, और जब आपका most aware most aware sale हो रहा है तो ऑटोमेटिकली आपका प्रोडक्ट अवेयर भी कैटेगरीज आएगा। और अल्टीमेटली आपका गोल क्या होना चाहिए, what should be your goal, your goal should be कि ज्यादा से ज्यादा आप जो है मोस्ट अवेयर सेगमेंट में प्रोडक्ट को ले आए, ठीक है, अपने बायर को मोस्ट अवेयर सेगमेंट में लाएं और आपकी जो ब्रांड क्वेरी है वो बन पाए। ब्रांड क्वेरी बन जाएगी ना दोस्तों, तो यकीन मानिए कि आप जो है एकदम स्टेबिलिटी के साथ आगे बढ़ेंगे।
आजकल के टाइम में मार्केट में मुझे लोग बताते हैं कि सर क्रिप्टो भी है, स्टॉक एक्सचेंज भी है, ये भी है, वो भी है, स्टेबिलिटी कहाँ है? स्टेबिलिटी आपको बिजनेस में मिलती है जो आप खुद करते हो। का खुद के बिजनेस को इंप्रूव करिए, खुद से आगे बढ़िए। ये याद रखिए कि ये हर वेरिएंट के पांचों वेरिएंट के प्रोडक्ट्स आप डिसाइड करिए। ये प्रोडक्ट तो एग्जांपल है, ठीक है, पांचों वेरिएंट के प्रोडक्ट्स आप बनाए हैं वो वेबसाइट में लिस्ट करें और ये पांचों का एक साथ आप शुरू करें और ये अल्टीमेटली आपका एक ही प्रोडक्ट माना जाएगा, राइट, एक ही प्रोडक्ट या एक ही सेगमेंट माना जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है दोस्तों कि ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Your variant, your profitability and your business will scale the new heights under our leadership. This is Kishan Barai. Thank you very much. Have a nice day. Goodbye.